जनरल bipin rawat वो शख्स है जो बिलियंस ऑफ डॉलर्स, india दुनिया में दूसरा बड़ा परचेजर है आर्म्स का।
बहुत अफसोस हुआ और ना सिर्फ।
चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के तौर पे ही travelled you know extensively in the region.
जय हिंद दोस्तों, modi days में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज pak media bipin rawat जी जो चेन्नई के करीब एक helicopter हादसे में मारे गए हैं, उनके बारे में बात कर रहा है। pak media कह रहे हैं कि कैसे bipin rawat जी ने इंडियन आर्मी के लिए हथियार सिक्योर किए थे और कैसे उन्होंने इंडियन आर्मी को मोर एडवांस बनाया था। और pak media ये भी कह रहा है कि कैसे bipin rawat जी ने दूसरे देशों के साथ भारत के रिश्तों में भी मदद की थी। तो pak media यहाँ पे bipin rawat जी को ट्रिब्यूट पेश कर रहा है। और pak media ये भी कह रहा है कि bipin rawat जी ने भारतीय आर्मी को मदद भी की और उन्होंने pakistan में जो सर्जिकल स्ट्राइक हुआ था उसमें भी खास किरदार अदा किया था। दोस्तों, इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए इंतजार ना करके ये वीडियो देखते हैं।
भारतीय chief of defence staff bipin rawat helicopter हादसे में हलाक। भारतीय फजाइया ने bipin rawat की हलाकत की तस्दीक कर दी।
जनरल bipin rawat वो शख्स है जो बिलियंस ऑफ डॉलर्स, india दुनिया में दूसरा बड़ा परचेजर है आर्म्स का, दूसरा बड़ा इंपोर्टर है आर्म्स का। बिलियंस ऑफ डॉलर्स, एस फोर हंड्रेड हो, सबमरीन्स हो, इस सारे मामले को स्पेयर हेड करने वाला वो शख्स था।
दूसरी जानिब भारतीय chief of defence staff general bipin rawat की helicopter हादसे में हलाकत के बाद pak फौज के सिपह सालार जनरल कमर जावेद bajwa ने अफसोस का इजहार किया है। D G I S P R major general Babar Iftikhar की तरफ से समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर बयान में बताया गया कि chairman joint chief of staff general Nadeem Raza और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद bajwa ने तमिलनाडु में helicopter हादसे का शिकार होने वाले भारतीय chief of defence staff general bipin rawat और इनकी अहलिया की हलाकत पर अफसोस का इजहार किया है।
इस helicopter के बारे में ये कह पाना अभी बड़ा मुश्किल होगा कि वजह क्या थी। ये तो सोशल media में जो खबर आई है, जो वीडियो आ रहा है, वो भी अभी उसकी जांच हो जा की जानी चाहिए कि क्या वही तैयारा था या कोई पुरानी रिकॉर्डिंग थी जो कई बार सोशल media, क्योंकि वो ऑथेंटिक तो होता नहीं है, उसकी ऑथेंटिसिटी आप चेक नहीं कर सकते।
ऐसे ही।
तो और ऐसा ये फर्स्ट एक्सपीरियंस नहीं है, इससे पहले भी कुछ एक ऐसे वाकयात हुए हैं जब कुछ पुराने उससे रिलेटेड कुछ वीडियोस जैसे निकाल के, जैसे बांग्लादेश में कुछ हो रहा है तो इराक के कोई वीडियो निकाल के, क्योंकि ड्रेस वगैरह कुछ कुछ उस तरह का था तो लगा के दिखा दिया भैया बांग्लादेश में ये हो रहा है, या india में कुछ हो रहा है तो बांग्लादेश का वीडियो लगा के दिखा दिया देखो ये हो रहा है। तो इन, इनकी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं होती सोशल media की। तो अभी इसकी पूरी इन्वेस्टिगेशन होगी कि क्या वजह रही और ब्लैक बॉक्स हासिल किया जाएगा helicopter का, उसके बाद ही ऑथेंटिसिटी के साथ कुछ कहा जा सकेगा कि पीछे वजह क्या थी, क्योंकि पायलट जो था वो भी बहुत ही सुप्रीम क्वालिटी का पायलट था, उसे शौर्य चक्र मिला था। और अगर पायलट को शौर्य चक्र मिलता है मतलब वो एक्सेलेंट है अपने अपने जॉब में, इसीलिए उसे शौर्य चक्र मिला। तो वो भी एक्सपर्ट था। ये मशीन जिसमें ये लोग जा रहे थे helicopter, ये भी एक बड़ी बड़ी ही मानी हुई मशीन है, ट्राइड एंड टेस्टेड है। ऐसा नहीं है कि हमने वो चाइना से बना हुआ कुछ ले लिया, और क्योंकि चाइना फर्स्ट जनरेशन के वॉर प्लेन्स वगैरह बना रहा है तो वहां ये सब होना लाजमी सी बात है, लेकिन रशिया फर्स्ट जनरेशन के नहीं बना रहा है, ये तो फिफ्थ जनरेशन के वॉर प्लेन्स और ये सर्विस प्लेन्स वगैरह बनाने तक पहुंच चुका है। तो ट्राइड एंड टेस्टेड मशीन थी। इस समय ऐसा कैसे हो गया? क्या कोई चूक टेक्निकल लेवल पर हुई या फिर इसके जो मेंटेनेंस में वहां कुछ गड़बड़ी हुई? ये सारी बातें अभी तुरंत कहना बहुत जल्दबाजी होगी। अब जब पूरा इन्वेस्टिगेशन बैठेगा, इन्वेस्टिगेशन के लिए कमेटी बनाई जाएगी, वो जो रिजल्ट निकाल के देगी उसी पर वो, और वही media में छपेगी, तो उसी पर हम लोगों को भरोसा करना होगा।
हम बात करेंगे ज़रा भारत की, जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि बड़ा ही आज एक अफसोसनाक वाकया हुआ है और india के chief of defence staff general Bipin Rawat ji जो है वो उनका जो है helicopter क्रैश हुआ है, जिसमें उनके समेत तेरह लोग और थे जो अपनी जानों से गए। बहुत अफसोस हुआ और ना सिर्फ ये कि मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ, बल्कि कुछ देर पहले pakistan के जो आर्मी चीफ हैं उनकी तरफ से भी एक अफसोस का मैसेज जो है वो भेजा गया है और हम ट्विटर पे भी देख सकते हैं। कम से कम इतनी इंसानियत तो अभी दोनों देशों में बाकी है कि इस तरह के हादसे पे हम एक दूसरे से इजहार अफसोस करते हैं।
अभी यहीं पे दो दिन पहले, एक दिन पहले रशिया के सदर आए हुए थे, जो बिलियंस ऑफ डॉलर्स की डील्स हो रही थी, तो वो सारा bipin rawat का ब्रेन चाइल्ड था कि किस तरह आपने इंडियन मिलिट्री को वो जो है लीड करना है। Twenty seventh chief of army staff थे india के, और ये एक चीज जैसे मैंने बताया कि बेसिक जो टर्निंग पॉइंट आया इनके टेन्योर में वो ये था कि जो कश्मीर के हवाले से पॉलिसीज बदली इन्होंने, फिर जो सर्जिकल स्ट्राइक का इशू आया pakistan के अंदर, फिर एलओसी एलएसी के ऊपर जो मसाइल आए लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के अंदर, तो ये सारी की सारी चीजें जो थी ये bipin rawat जो थे ही वाज लुकिंग। दूसरा ये कि इनके टेन्योर में जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के तौर पे ही travelled you know extensively in the region, भले वो नेपाल हो, बांग्लादेश हो, भूटान, म्यांमार हो, नेपाल, श्रीलंका, इन इलाकों में बहुत इन्होंने जो है वो एक्सटेंसिवली ट्रैवल किया है। फिर रशिया, अमेरिका भी गए हैं, मालदीव भी गए हैं, ऐसे आर्मी चीफ की बात कर रहा हूँ।
कि ये सिफारशी थे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और सिफारिश थी अजीत डोवल की।
अच्छा, ये जो खबरें वहां से आ रही कि अलर्ट कर दिया गया, बॉर्डर्स पर अलर्ट कर दिया गया, ये रूटीन की चीज़ है या आप क्या इसको देखते हैं?
Pakistan या चाइना के ट्रुप्स गए हुए आगे, तो उस सूरत में कहा जा सकता है कि जी एक सिचुएशन मुल्क में ऐसी डेवलप हुई है जबकि आपकी आर्मी, आपकी एयरफोर्स, नेवी ये इंटरनली डिस्टेबलाइज हो गए हैं, कमांडर एक, एक कमांड, उनका कमांड स्ट्रक्चर हिल गया है, तो शायद कोई इस तरह की बात हो, वो आज ऐसी सूरत हाल मौजूद नहीं। तो ये मेरा ख्याल है कि ओवर प्ले करके अवाम को थोड़ा मुतहर्रिक करने के लिए, सिचुएशन की ज़रा सीरियसनेस बढ़ाने के लिए ये इस तरह के ड्रामे बातचीत की जाती है, वरना इसका कोई इस वक्त पे कोई ताल्लुक नहीं।
बहुत बहुत शुक्रिया।
चलिए दोस्तों, इस वीडियो में बात करते हैं। तो इस वीडियो में मुझे कोई ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये बहुत ही दुखजनक घटना हुई है जो bipin rawat जी का helicopter क्रैश किया है। तो pakistani media ने यहाँ पे ज़्यादातर सही कहा, सिर्फ पाकिस्तानी जनरल ने जो कहा कि अजीत डोभाल की सिफारिश पे bipin rawat ji CDS chief of defence staff बने थे, तो ये मुझे सही नहीं लगता क्योंकि भारत में pakistan की तरह सिफारिश नहीं चलती। pakistan में आपको पता ही होगा कैसे जनरल फैज़ इमरान खान से सिफारिश मांग रहे थे आर्मी चीफ बनने के लिए, और इसीलिए इमरान खान भी जनरल फैज़ के ज़रिए इलेक्शन में धांधली करके कैसे फिर से pakistan का प्राइम मिनिस्टर बनना चाहते हैं। तो यहाँ पे जनरल फैज़ और इमरान खान एक दूसरे को मदद कर रहे थे कि जनरल फैज़ पाकिस्तानी चुनाव में रिगिंग करके फिर से इमरान खान को पीएम बना देंगे और उसके बदले में इमरान खान जनरल फैज़ को अगला आर्मी चीफ बना देंगे bajwa के बाद। इसीलिए पाकिस्तानी आर्मी में भी आपको पता होगा कि कई महीनों से झमेला चल रहा था इस पर, और इमरान खान कैसे जनरल फैज़ को आईएसआई चीफ रखना चाहते थे। तो pakistan की तरह भारतीय आर्मी में ऐसी चीज़ें नहीं होती। भारतीय आर्मी में मेरिट पे फैसला होता है, यहाँ किसी की सिफारिश नहीं चलती। हाँ, हो सकता है कि अजीत डोभाल जी से मोदी जी ने पूछा हो कि आपके लिए कौन अच्छा होगा, आपके मुताबिक कौन अच्छा होगा, तब हो सकता है अजीत डोभाल जी ने bipin rawat जी का नाम लिया हो, पर ऐसा नहीं है कि अजीत डोभाल जी की सिफारिश पर ही bipin rawat जी सीडीएस बने। bipin rawat जी अपने मेरिट पे सीडीएस और भारत के आर्मी चीफ बने थे। तो ये pakistani media ने गलत कहा। और जहाँ तक helicopter क्रैश की बात है तो इस पे बहुत ही ज़्यादा कॉन्स्पिरेसी थ्योरी आ रही है, तो मैं उस पर कुछ नहीं बोलूँगा क्योंकि उसमें बोलने लायक नहीं है। भारतीय आर्मी ने इंक्वायरी ऑर्डर की है और जब helicopter का ब्लैक बॉक्स मिल जाएगा तब पता चल जाएगा कि असल में क्या हुआ था। तो अभी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी पे बात करके कोई फ़ायदा नहीं है। और ये जो helicopter क्रैश हुआ है, ये helicopter मोदी जी भी यूज़ करते हैं और भारत के राष्ट्रपति भी। तो ऐसा नहीं है कि helicopter में कोई कमी थी या helicopter ख़राब था। तो असल में क्या हुआ ये इंक्वायरी रिपोर्ट आने के बाद ही पता चलेगा। तो इस पे मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगा। और आरज़ू ने जो कहा है कि कम से कम अभी भी Pakistan भारत की स्टेट ने अच्छे कि जनरल bajwa ने जनरल bipin rawat की मौत पे दुख एक्सप्रेस किया है, तो कम से कम रिश्ता भी इतने ख़राब नहीं है। और ये पहली बार नहीं है, आपको पता होगा जब इमरान खान को कोरोना हुआ था तब मोदी जी ने भी चिट्ठी लिख कर ये जाहिर किया था कि वो इस मामले में दुखी है और वो आशा करते हैं कि इमरान खान जल्दी ठीक हो जाए। तो भारत और Pakistan रिश्ते अभी इतने ख़राब नहीं है जैसे आरज़ू ने कहा कि दोनों एक दूसरे के दुख में कोई बयान भी ना दे, तो ये आरज़ू ने सही कहा। और आखिर में मैं सिर्फ ये कहूँगा कि ये बहुत ही दुखजनक घटना है, तो इंक्वायरी रिपोर्ट आने के बाद ही पता चलेगा कि असल में क्या हुआ था और असल मामला क्या है, तो तब तक देखना पड़ेगा। और जब इंक्वायरी रिपोर्ट आएगी तो मैं इस चैनल पे वीडियो ज़रूर दूंगा उसके बारे में। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.